हे गाइज, मेरा नाम देवबिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है LibreOffice calc का ट्यूटोरियल नंबर 59। अगर आपने अभी तक ट्यूटोरियल नंबर 58 नहीं देखा है तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के ऊपर भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है डेटा मेनू का पार्ट 3, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा pivot table क्रिएट करना। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक टेबल क्रिएट करना है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखा है। तो सेम टू सेम आपको बिल्कुल इसी तरह आपको एक टेबल क्रिएट करके कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक तरफ टाइप किया है सीरियल नंबर, इसके बाद प्रोडक्ट नेम, इसके बाद मैंने यहाँ पे प्राइस टाइप कर दिया है। ओके, डेटा क्रिएट करने के बाद आपको अपना पूरा डेटा करना है सेलेक्ट, और डेटा को सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है आपके अपने डेटा मेनू में। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा pivot table का, और इसमें आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट आर एडिट का। तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने से आपका सेलेक्ट सोर्स का एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे टाइप है सिलेक्शन, फर्स्ट में यहाँ पे टाइप है करंट सिलेक्शन, और नीचे यहाँ पे टाइप है data source registered in LibreOffice. Okay, तो आपको यहाँ पे नीचे वाले ऑप्शन का यूज नहीं करना है, आपको यहाँ पे अपना करंट सिलेक्शन लेकर ही यूज करना है। तो मैंने यहाँ पे करंट सिलेक्शन को किया सेलेक्ट, और इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एक बटन मिलेगा ओके का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने से आपका pivot table का लेआउट ओपन हो जाएगा। इसके अंदर आपको यहाँ पे पेज फील्ड, इसके बाद कॉलम फील्ड, डेटा फील्ड और इसके बाद आपको मिलेगा रो फील्ड का ऑप्शन, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। राइट साइड में आपको मिलेगा अवेलेबल फील्ड का ऑप्शन, जिसमें आपके डेटा दिखाई देंगे, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आपको यहाँ पे एक एक करके इन सभी में इसको ड्रॉप करना है। तो मैंने यहाँ पे अपने प्रोडक्ट नेम को ड्रैग किया और ड्रैग करने के बाद मैंने यहाँ पे रो फील्ड के अंदर आकर इसको यहाँ पे छोड़ दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप हो गया प्रोडक्ट नेम। इसके बाद मैंने यहाँ पे अपने प्राइस को ड्रैग किया और ड्रैग करने के बाद मैंने यहाँ पे डेटा फील्ड में इसको लाकर ड्रॉप कर दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप हो गया सम प्राइस। इसके बाद आपको अपने सीरियल नंबर को ड्रैग करना है और इसको ड्रैग करने के बाद आपको अपने कॉलम फील्ड के अंदर इसको ड्रॉप कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टाइप हो गया सीरियल नंबर। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना सभी डेटा अलग-अलग फील्ड में ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। इसको करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा ओके का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने से आपका pivot table क्रिएट हो जाएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें आपको यहाँ पे फर्स्ट में मिलेगा आपका प्रोडक्ट नेम, इसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा आपके प्रोडक्ट का प्राइस, इसके बाद आपको यहाँ पे टॉप साइड में मिलेगा आपके प्रोडक्ट का सीरियल नंबर जो मैंने यहाँ पे टाइप कर रखा था। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मेरा सीरियल नंबर और प्रोडक्ट नेम और ये सब मेरा यहाँ पे प्राइस दिखा रहा है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे भी आपको एक लाइन में प्राइस दिखाई देगा। इसके बाद आपको लास्ट में यहाँ पे इसका टोटल करके भी यहाँ पे दिखा दिया, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा insert और एडिट ऑप्शन। इसके बाद आपको फिर से जाना है आपके अपने डेटा मेनू में। इसके बाद आपको जाना है pivot table ऑप्शन में। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा इसमें refresh और delete का। तो इसके लिए आपको जाना है आपके अपने फर्स्ट वाले सीट के ऊपर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा pivot table है इसका एक अलग से सीट क्रिएट हो गया। तो मैं यहाँ पे अपने मेन वाले सीट के ऊपर जाऊँगा, तो मेरा मेन सीट है यहाँ पे Tech Dev, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और इसके ऊपर क्लिक करने से मेरा जो मेन सीट था वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे जो भी चेंजेस करना है आप यहाँ पे डेफिनेटली कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपने प्रोडक्ट का कुछ नाम चेंज कर दिया। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने प्रोडक्ट का नाम चेंज कर दिया। इसके बाद मैं इन सभी का यहाँ पे प्राइस भी टाइप कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया हंड्रेड रुपीज़। इसके बाद मैंने यहाँ पे पेन ड्राइव का टाइप कर दिया पाँच सौ। इसके बाद मैंने यहाँ पे मेमोरी कार्ड का कर दिया तीन सौ, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसको चेंज करने के बाद आपको जाना है आपके अपने pivot table वाले सीट में और इसमें जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा सीट ओपन हो गया। इसके बाद आपको अपने pivot table के अंदर कहीं पे भी क्लिक कर देना है। तो मैंने इसके अंदर कहीं पे भी क्लिक कर दिया। इस पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है डायरेक्टली आपके अपने डेटा मेनू में। इसके बाद आपको जाना है pivot table ऑप्शन में और फिर आपको यहाँ पे refresh के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं उसमें जो मैंने यहाँ पे नाम टाइप किया था वो नाम यहाँ पे ऐड हो गया और उसके साथ साथ इसका प्राइस भी यहाँ पे टाइप हो गया, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा refresh ऑप्शन, जिससे आप अपने pivot table को refresh कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा इसमें delete का। तो इसके लिए आपको अपना पूरा pivot table सेलेक्ट करना है। तो मैंने अपना पूरा pivot table सेलेक्ट कर लिया। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना pivot table सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको जाना है आपके अपने डेटा मेनू में। इसके बाद आपको जाना है pivot table ऑप्शन में और लास्ट में आपको ऑप्शन मिलेगा delete का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने से आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा यहाँ पे अभी pivot table दिखाई दे रहा था वो यहाँ से delete हो गया। ओके, तो ये था हमारा pivot table ऑप्शन। ओके, तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.